जंगल चले गए हैं तो अब ईश्वर को प्राप्त करें, पर गृहस्थ में रहते हुए कितने लोगों ने ईश्वर को प्राप्त कर लिया? आप पिछले जन्म से आप अपनी इच्छा लेके आते हो, उन्होंने किया इसका मतलब वो स्पेशल है, ऐसा नहीं। किसको क्या करना है उस व्यक्ति के ऊपर वो आधारित है। शुरुआत ब्रह्मचर्य से होती है या संन्यास आश्रम से भी शुरुआत भी करते हैं हम। उसका उद्देश्य क्या है और वानप्रस्थाश्रम का उद्देश्य क्या है या गृहस्थाश्रम का उद्देश्य क्या है? आप सोच के देखिए, ब्रह्मचर्य से या संन्यास आश्रम से, गृहस्थ आश्रम से आप कहाँ तक पहुँचने वाले हो, किसके पास पहुँचने वाले हो? ईश्वर के ही पास। वानप्रस्थाश्रम से भी ईश्वर के ही पास। तो इस चारों जो आश्रम की व्यवस्थाएं हैं ईश्वर से मिलने के लिए ही है। वो उम्र के हिसाब से व्यवस्था बनाई है, वो उम्र के हिसाब से, जैसे आपने कहा ना पच्चीस पच्चीस साल के हिसाब से। तो जब आप एक समाज को चलाते हैं, जो समाज के जो उस वक्त पे जो पंडित थे, प्रतिनिधि थे, जो लोग थे, जो दिशा देने का काम करते थे, तब उन्होंने ये बनाया है कि समाज स्थिर होकर इस तरह से चल सकता है। जो सोच सही भी है पर उम्र के हिसाब से है, काम के हिसाब से है, ईश्वर के हिसाब से वैसे नहीं है कि अभी आप जंगल चले गए हैं तो अब ईश्वर को प्राप्त करें, पर गृहस्थ में रहते हुए कितने लोगों ने ईश्वर को प्राप्त कर लिया है, है ना? ये ये आप थोड़ा भ्रमित लोग हो जाते इसके वजह से कि नहीं वानप्रस्थाश्रम मतलब जंगल में जाएंगे तो ही ईश्वर मिलेंगे। ये किसी ने तो डाल दिया है विचार आपके दिमाग में। तो क्या फिर गृहस्थ में ईश्वर नहीं है? तो ना, वहां पर भी है। पूजा पाठ तो गृहस्थ आश्रम में भी तो करते ही हैं। जितने भी संस्कार हैं वो तो शुरू हो जाते हैं बचपन से ही। तो जब पूजा पाठ आप गृहस्थ आश्रम में रहते हुए कर ही रहे हो तो ईश्वर के पास तो पहुंच ही रहे हो आप, तो उसके बारे में क्या? तो वही पूजा पाठ आप अभी भी करते हो, किसी भी गुरुजी के साथ रहते हुए या आश्रम से जुड़ते हुए, किसी भी संप्रदाय को फॉलो करते हुए आप ईश्वर को ही प्राप्त करते हैं, कुछ अलग नहीं करते हैं। तो ये समाज की व्यवस्था अलग है, ये सिस्टम है, इसका ईश्वर के साथ सीधा सीधा उस तरीके से संबंध नहीं है जैसे आपको लोग बता रहे हैं। ईश्वर तो बचपन से लेके सब सारे समय आपके साथ हमेशा रहते हैं।
है ना? और आज तो समय आया है सभी का कि ईश्वर को हर मोमेंट अब इसी वक्त अनुभव करना है। तो कितने बच्चे संन्यास ले लेते हैं 25 साल में, 20 साल में, 14 साल में, 15 साल में बच्चे तो संन्यास लेके अपना लाइफ पूरा वैसे ही चला रहे हैं कि हम ईश्वर से ही जुड़े रहेंगे। तो होने के लिए कुछ भी किसी के साथ हो सकता है। जो आपके साथ हो रहा है वो ईश्वर की इच्छा से हो रहा है, इसीलिए आप जो कर रहे हो उस इच्छा के वजह से कर रहे हो। जो वो कुछ भी कर रहा है वो अपनी इच्छा से कर रहा है। उन्हें जब लगेगा कि उनके अंदर वो परिवर्तन लाना है, एक इम्प्रूवमेंट लेके आना है, एक अच्छा व्यक्ति बनाना है, तो कहाँ जाएंगे वो? ईश्वर के पास, किसी ने किसी के भी माध्यम से। पर आपको वहां पर पहुंचा, पहुंचना ही होता है। वही दिशा है, वही सत्य है। तो हमें थोड़ा सा ये समझना होता है कि सामाजिक व्यवस्था अलग है और ईश्वर की व्यवस्था अलग है, ये समझिए, ठीक है ना? सरल, एकदम सरल है।
नमस्ते दादाश्री जी। आपने अभी अभी ही अ, सुना होगा कि दिवांशी सांघवी करके एक आठ साल की बच्ची ने सब कुछ त्याग किया है। तो क्या ये स्पिरिचुअल पाथ पे चलने के लिए ये नेसेसरी है? और हमारी लाइफ में, एवरीडे लाइफ में हम ये नहीं कर सकते, तो कैसे बढ़ना चाहिए?
किसको क्या करना है उस व्यक्ति के ऊपर वो आधारित है। किसे संन्यास लेना है, नहीं लेना है, या गृहस्थ में रहना है, नहीं रहना है, वो पूर्णतः व्यक्ति डिसाइड कर सकता है। तो हम सही गलत किसी को कह नहीं सकते हो। आपको जो लगा वो आपने किया, उनको जो लगा उन्होंने वो किया। जब ये प्रश्न आता है कि ईश्वर को प्राप्त करने के लिए संन्यास लेना ज़रूरी है क्या, तो जवाब नहीं, सीधे तौर पे जवाब नहीं। ईश्वर सारे मार्गों से पहुंचा सकते हैं, वहाँ पे पहुंच सकते हो आप, ज़रूरी बिल्कुल नहीं है। किसी के लिए वो मार्ग था संन्यास लेना, आपके लिए जो सही लगेगा उसी तरह से आपको रहना है। कोई फिक्स्ड पैटर्न नहीं है, कोई स्टैंडर्ड एक वे नहीं है, एक मार्ग नहीं कि ऐसे ही करने से होगा। सभी लोग स्वतंत्र हैं, अपने हिसाब से चलें, आपको ईश्वर ज़रूर मिलेंगे। उन्होंने किया इसका मतलब वो स्पेशल है, ऐसा नहीं है। आपको लगता है अगर वो विशेष है तो एक बार आप एक दो साल के लिए सन्यासी बन के देखो, आप कुछ फील होता है क्या विशेष?
सेम वही लगता है जो आपको लगता है वही उनको लगता है। इनफैक्ट संन्यासी होना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि नियम आ जाते हैं, नियमों के अनुसार रहना होता है। जो नियम आप खुद बनाते हो, खुद के लिए बनाते हो, ईश्वर प्रेरित नियम नहीं है। आपने अपने आप को योग्य बनाने के लिए, ईश्वर की कृपा प्राप्त करने के लिए आपने वो नियम बनाए हैं, इसलिए आप उन नियमों का पालन करते हो। इतना ही है और कुछ नहीं। ईश्वर उधर भी है, यहाँ पर भी है। जो आप अपने हिसाब से करते हो उसमें भी आपको ईश्वर मिलते ही है। आपने देखा नहीं, प्रॉब्लम ये है कि आपने देखा नहीं, उतना ही है। इसलिए आप जो कर रहे हो वो सही है, वैसे ही चलो। ईश्वर प्राप्त करने के लिए कोई एक फाइनल फिक्स्ड मार्ग नहीं है। आप सारे ईश्वर के गुणी बच्चे हो, सच्चे बच्चे हो, उसी हिसाब से रहो और वैसे ही चलो। और तब वो ड्राइवर का जो काम कह रहे हैं ना, जब ईश्वर खुद ड्राइवर बन जाते हैं तो फिर आपको कुछ चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर संन्यास क्या और गृहस्थ क्या, उसका भेद ही मिट जाता है। ये भेद तो आपके दिमाग में है ना, वो संन्यासी है मैं गृहस्थ हूँ, या मैं संन्यासी हूँ आप गृहस्थ हो। ईश्वर ड्राइवर बनने के बाद वो सब भेद ही मिट जाता है, कुछ रहेगा ही नहीं आपके भीतर, सब एक ही लगेगा क्योंकि सब एक ही है, एक ही ईश्वर है। So appoint a good driver, एक अच्छा ड्राइवर को आप तुरंत अपॉइंट कर ले और गाड़ी को आप छोड़ दीजिए, वो चला देंगे ठीक से।
दादा, इसमें जैसे, अ, देखा गया ये जो बच्चों का या जो भी ये, अ, समुदाय है या इसके अंदर कि इतने छोटे बच्चों के या इवन बड़े जो लेते हैं, उन्होंने बाल अपने नोच लेते हैं या बाल को निकालते हैं और पूरे नंगे पैर ही पूरे जीवन व्यतीत कर रहे हैं, कोई कपड़े नहीं, मतलब हार्डली कुछ वो कर रहे हैं। तो ये जो पेनेंस या जो भी आप अ, बोल रहे हैं कि ये क्या मतलब ये किस राह पे, मतलब क्या सोच विचार है कि क्या प्राप्त करना चाह रहे हैं, तो ये क्या करना ज़रूरी है या आपको भगवान को प्राप्त करना है या हाईएस्ट कोई भी स्टेट को अचीव करना है, क्या ये करना ज़रूरी है?
हम्म, हम्म। देखिए, हर धर्म के हिसाब से मार्ग बनते हैं या हर आध्यात्मिक मार्ग के अनुसार धर्म बनते हैं। तो शुरुआत में कोई इस पथ पे चले हैं और उन्होंने इसे अनुभव किया है, इसलिए लोगों के साथ साझा किया जाता है, उन्हें बताया जाता है, फिर लोग अनुकरण करते हैं, उस हिसाब से अपनी जीवनचर्या बनाते हैं। तो जिनको अनुभव हुआ है इसलिए वो बता रहे हैं, नहीं होता तो नहीं बताते, है ना। और जैसे हम कहते हैं कि आपका मार्ग आप खुद चुने जो आपके हिसाब से सहज है। किसी के लिए वो सहज है, है ना, जो बाल निकालना हो वो उनके लिए वो सहज है, क्योंकि उनके पिछले जन्म से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। शायद पिछले जन्म में उन्होंने इस मार्ग को अनुभव नहीं किया है, तो वो चाहते हैं कि हम इसे अनुभव करें। तो सभी की इच्छा अनुसार वो उस उस मार्ग तक पहुंचते हैं। तो सभी लोग सही हैं, उनके लिए वो मार्ग है। इसका मतलब आपको करना है ऐसा नहीं है, आपके लिए वो सहज नहीं है तो मत कीजिए। जो आपके लिए सहज है आप उसके साथ चलिए, है ना। तो सभी प्रकार से आप ईश्वर के पास पहुंचने वाले ही हैं। आप यहाँ बैठ के भी पहुंच सकते हो, या जैसे हम ड्राइवर की बात की, वो आप कैसे भी ड्राइवर हो वहाँ पर लेके ही जा रहा है। थोड़ा कोई लेट पहुंचता है, कोई ठोक ठाक के पहुंचता है, कोई सीधे सीधे पहुंचता है, उतना ही डिफरेंस है। तो आप उस रास्ते से चले जो सीधा चलता है।
नमस्ते दादाश्री जी। तो एक सन्यासी के जीवन का लाइफ पर्पस क्या है? क्या संन्यास लेना ये उसकी डेस्टिनी है, आ, या इसके पीछे कोई भेद है? या एक सन्यासी और संसारिक ये दोनों के लाइफ पर्पस में क्या डिफरेंस है? तो फिर
देखिए, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने कहा ना, एक तो आप पिछले जन्म से आप अपनी इच्छा लेके आते हो। एक गृहस्थ व्यक्ति है, जो गृहस्थ व्यक्ति है वो किसी सन्यासी को देखता है और उसके जीवन को देख के प्रभावित होता है और ये विचार आता है काश मैं इस जीवन को अनुभव कर पाऊँ। ये किसे लगा है? ये गृहस्थ व्यक्ति को लगा है। दोनों आमने सामने बैठे हैं, तो गृहस्थ व्यक्ति को लगा काश जिस प्रकार से सन्यासी जीवन जी रहा है मैं इस जीवन को अनुभव कर लूँ। क्योंकि गृहस्थ व्यक्ति परेशान है, प्रपंच चलाना है, पत्नी बच्चे, रोज काम करना, कहीं पर पैसे नहीं है, तो ये अपने लाइफ में वो बहुत you know मुश्किलों का सामना कर रहा है। अब ये विचार आया गृहस्थ के भीतर, सन्यासी सामने बैठे हैं, सन्यासी ये सोच रहे हैं कि गृहस्थ का जीवन कितना अच्छा है, सब लोग इनके साथ हैं, मैं अकेला, मैं ईश्वर को ढूंढ रहा हूँ, ईश्वर मिले नहीं है। जो आसपास मेरे जो अनुयायी हैं या शिष्यगण हैं उनके साथ ही समय बिता रहा हूँ, पर कोई अपना नहीं है। जब बुखार आता है, शारीरिक वेदना होती है, तब अकेला ही पड़ा रहता हूँ। फ़ोन करके बुलाने के लिए कोई अपना मिल ही नहीं रहा है। इस, इस व्यक्ति के पास उसकी पत्नी है, बच्चे हैं, वो दौड़ दौड़ के आते हैं, पापा पापा मिलते हैं उन्हें। कितना अच्छा जीवन है ये गृहस्थ का। तो सन्यासी जब इस विचार को लेके जाता है, अगला जन्म गृहस्थ का मिलता है। और जब गृहस्थ व्यक्ति जब जाता है ऊपर, अगला जन्म सन्यासी का मिलता है। और दोनों फिर से एक दूसरे को देखते हैं और वो विचार फिर से आता है, काश मैं वो बनता। समझ रहे, ये खेल समझ रहे हैं आपको? आप बस यहाँ वहां से स्विच हो रहे हो।
ये पर्पस ऑफ लाइफ आपने क्रिएट किया। गृहस्थ व्यक्ति का पर्पस ऑफ लाइफ क्या बना अगले जन्म के लिए? संन्यासी बन के कैसे फील होता है। और संन्यासी व्यक्ति के लिए था कि गृहस्थ बन के कैसा फील होता है, क्या अनुभव है, बस वो उनका पर्पस ऑफ लाइफ बन गया। पर आंतरिक स्तर पर ईश्वर को प्राप्त करना, वो उनका कॉमन पर्पस ऑफ लाइफ है, ईश्वर तक पहुंचना। तो आप जितने भी लोग जो भी करते हैं ना, आप कहीं ना कहीं अपनी इच्छाओं के अनुसार उस जगह पे पहुंचते हो। तो अगर आप यहाँ पर भी हो तो आप क्या ढूंढ रहे थे? आप सत्य को ढूंढ रहे थे, एक सच्चे गुरु को आप ढूंढ रहे थे, सच्चे मित्र को आप ढूंढ रहे थे, तब आप वैसे पहुंचते हो। अगर आप खेल में, माया का जो खेल है उसके साथ, मतलब ऐसा कोई गुरु हमको तुरंत अमीर बना दे, तब आप यहाँ पहुंचते नहीं हैं। ऐसा कोई गुरु से बच्चा नहीं हो रहा है, तुरंत बच्चा दे दे, तो फिर ऐ-, आप यहाँ पहुंचोगे नहीं, है ना। जॉब नहीं है, बस ऐसे गुरु जो कुछ तो मंत्र पढ़ ले और हमको दूसरे दिन कॉल लेटर आ जाए, आप यहाँ पे पहुंचोगे नहीं, क्योंकि यहाँ पर ऐसे कुछ होता ही नहीं है। जो सत्य को ढूंढ रहे हैं, जो ईश्वर को प्राप्त करना चाह रहे हैं, ईश्वर का साक्षात्कार अपने जीवन में होते हुए देखना चाह रहे हैं, वही लोग पहुंचते हैं, है ना। और वही सत्य है। तो आप अपनी इच्छाओं के अनुसार पहुंचते हो, इसलिए आप यहाँ बैठे हो। अंतिम प-, पथ या फिक्स्ड पथ, संन्यास, गृहस्थ, कुछ भी नहीं है। आपका सिर्फ मन का खेल है, उस खेल में आप मत फंसे। कोई संन्यासी हो गया मतलब बहुत बड़े, मुझे किसी ने कहा कि दादाश्री जी मैं आपको अपना गुरु नहीं मान सकता। बोला क्यों? क्योंकि आप संन्यासी नहीं हो। तो मैंने यार बोले संन्यासी नहीं हूँ तो बस इसके लिए नहीं, आप सिखाते हो अच्छा, आप बताते हो अच्छा, पर बस आप संन्यासी नहीं हो इसलिए आप, मैं आपको गुरु नहीं मान सकता। तो फिर मैंने कहा कि अरे इसके पहले जितने ऋषि होके गए हैं सब, सब शादीशुदा थे, वशिष्ठ हो, अत्रि हो, जितने भी ऋषि मुनि हो, सब शादीशुदा है। तो ऐसे क्या हो गया? फिर जवाब नहीं था उनके पास, फिर चुप हो गए। ये आपका मन का खेल है। ऐसे आपको लगता है कि संन्यासी होना मतलब ईश्वर के एकदम नज़दीक। आप भी तो नज़दीक ही हो ईश्वर से। कि कब आपको ईश्वर ने कब कहा कि आप दूर हो? कभी कहा आपको ऐसे? ये आपने अपने आप को वैसे बना लिया है। तो उस खेल से तुरंत मुक्त हो जाइए अभी के अभी इसी क्षण। हम जैसे हैं, जहां पर हैं, परफेक्ट है, या जो भी जहां पर जो भी व्यक्ति है उसके अनुसार वो परफेक्ट है। सभी लोग ठीक है, कहीं पर कुछ गड़बड़ी नहीं है, गड़बड़ी दिमाग में है। आपको लगता है कि आप सही हो इसके लिए बाकी लोग गलत हैं, ये आपका प्रॉब्लम है। उनको लगता है वो सही है इसलिए आप गलत हो। तो फिर अंतिम सत्य क्या है? फिर अंतिम सत्य यही है कि सभी सही है।
सभी लोग ठीक है, कोई कुछ, कुछ, कुछ कर ही नहीं रहा है, कुछ गड़बड़ी नहीं है। जिसको मज़ा आता है डमरू बजाने में वो बजाते रहे, फिर बंदर सब अपना नाच दिखाएंगे, डमरू बजाएगा नाच दिखाएंगे, उसमें अगर मज़ा आ रहा है तो आप वो कर सकते हो। या डमरू बजाने वाले जो शिव जी हैं, आप उनके हिसाब से आंख बंद करके शून्य अवस्था में बैठ जाइए, वो सबसे बढ़िया है, है ना। तो आप अपना मार्ग खुद चुन लें, खुद बनाएं, सबसे बढ़िया, सबसे आसान। और ये सत्य है, यही सत्य है।